फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक नई recipe लेके आई हूँ जो बिल्कुल oil free है। एक बूंद भी मैं तेल का यूज़ नहीं की हूँ और बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है और बिना तेल का मैं सब कुछ बनाई हूँ। देखिए मैं किस तरह से बनाई हूँ और ये बहुत ही अच्छा लगता है नाश्ता खाने में, बहुत ही सुंदर है। चलिए देखती हूँ मैं किस तरह से बनाई हूँ। ये आपका कुर्थी का दाल है जो स्टोन के लिए, किडनी में जो स्टोन होता है उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, इसलिए इसे अवश्य खाना चाहिए किसी भी रूप में। सबसे पहले इस दाल को मैं रात भर भिगो के रख दी हूँ। जो भी इसमें मिट्टी उट्टी होगा सब गल गया है, उसे अच्छे से मैं धो धा करके निकाल रही हूँ और उसे मैं कुकर में दो सीटी तक बजा दूँगी, क्योंकि ऑलरेडी मेरा सिझा फूला हुआ है रात भर, क्योंकि मैं दाल को रात भर भिगो के रखी थी। दो सीटी में सिर्फ लगाऊँगी, इसके बाद मैं उसे बंद कर दूँगी। और देखिए उसके लिए मैं ये सब सामान रखी थी और देखिए मैं मेरा पूरा ऑलरेडी कढ़ाई मेरा गर्म हो चुकी है। जब तक कढ़ाई गर्म ना हो तब तक कुछ सामान नहीं डालना है, क्योंकि हमको बिना तेल का सम बनाना है। और ये देखिए मेरा जब कढ़ाई पूरा गर्म हो चुकी थी तब उसमें मैंने प्याज डाली और लहसुन भी आप डाल सकते हैं यदि खाना चाहते हैं तो, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और जहाँ जलने लगे तो थोड़ा-थोड़ा आप पानी इसमें डाल दीजिए, क्योंकि मेरा ये तेल के बिना बन रहा है इसलिए चिपकेगा ही, और इसलिए इसे भूनना भी है मुझे, तो इसलिए मुझे थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना था। और इसमें आप टमाटर दो से चार टमाटर डाल दीजिए। इस कुर्थी का दाल का मैं घुगनी बना रही हूँ, जिस तरह से चना का घुगनी बनाते हैं उसी तरह से मैं इसका घुगनी कहते हैं बिहार में, तो वही घुगनी मैं बना रही हूँ। और टमाटर मैं दे दी हूँ, उसमें मैं नमक थोड़ा सा डाल दी हूँ क्योंकि जिससे अच्छे से वो गल जाए। और गल गया था टमाटर मेरा। अब देखिए उसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल दी हूँ। अब इसमें मैं धीरे-धीरे जो मुझे मसाला डालना है वो मैं डालूँगी, क्योंकि बिना तेल का है इसलिए मुझे इसे चलाते भी रहना है हमेशा। इसमें आप हरी मिर्च यदि खाने का इच्छा है हरी मिर्च तो आप दो से चार दे सकते हैं। हम लोग थोड़ा ज़्यादा झाल खाते हैं इसलिए मैंने चार पाँच हरी मिर्च डाल दी हूँ। उसमें देखिए साथ में लाल मिर्च भी डाली हूँ जिससे वो कलर भी ले ले। और नमक हल्दी भी दी हूँ। नमक थोड़ा सा दी हूँ अभी, क्योंकि पिछले समय भी मैं दी थी गलने के लिए टमाटर। थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दी हूँ। अब इसमें मैं पानी डाल के थोड़ा सा अच्छे से मिक्स करके मिलाऊँगी। थोड़ा गरम मसाला भी डाल देती हूँ।
ज़्यादा नहीं देना है, हल्का गरम मसाला। और देखिए पानी दे करके अच्छे से मिक्स कीजिए। देखिए कितने अच्छे से कलर खिल के आए हैं, बिना तेल का कोई नहीं कह सकता है कि आप बिना ऑयल का बना रहे हैं। बहुत ही अच्छा थाली बनेगा, तैयार हो जाएगा ब्रेकफास्ट का। देखिए गोटा गोटा लहसुन भी दी हूँ, मैं काटी नहीं हूँ। बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, कलर भी निखर के आ गए हैं। कोई नहीं कहेगा आपका कि बिना तेल का है। अब देखिए मेरा जो बॉयल हो गया था कुर्थी का दाल, उसे मैं उसमें डाल रही हूँ, क्योंकि मेरा मसाला ऑलरेडी भुन चुकी है। अब उसमें मैं डाल दी हूँ और देखिए इसे अच्छे से मिला दीजिए। यदि आप लोगों को सूखा ही खाना है तो आप इस तरह से भी रख सकते हैं सूखा, क्योंकि मेरा बन चुका है, क्योंकि दाल भी फूल गया है, फूला भी है, बॉयल भी कर दी हूँ, मसाला भी भुन गया है, मेरा पक गया। यदि आप इसमें ग्रेवी देना चाहते हैं तो जिस दाल को, जिस पानी में आप बॉयल किए थे उस पानी को फेंकना नहीं है, उसी पानी को आप इसमें डाल दीजिए, उसका ग्रेवी भी बन के तैयार हो जाएगा। यदि आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट अवश्य कीजिएगा और ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये कैसी लगी रेसिपी। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ही आवश्यकता है हमें, इसलिए। और मैं चाहती हूँ कि आप सब मेरे फैमिली के मेंबर बने, जिससे मैं आप लोगों को जब भी ये सब बना के दूँ तो आप लोग को पसंद आए। और देखिए मेरे वो सब्ज़ी तैयार हो चुकी है घुगनी। अब साथ में खाने के लिए चूड़ा चाहिए, तो चूड़ा को भी देखिए मैं बिना तेल का ही फ्राई की हूँ, बिना तेल का ही भून रही हूँ। उसमें आप थोड़ा सा हल्दी दे दीजिए, थोड़ा नमक दे दीजिए, जिससे थोड़ा कलर पीलापन में आ जाए। मेरा चूड़ा भी बन के तैयार है। उसी कढ़ाई को साफ़ करके मैं उसी में आपका मूंगफली दाना भी भून रही हूँ बिना तेल के। एक भी तेल मैं कहीं यूज नहीं की हूँ, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना है कि कम तेल में ही हम खाना खाएं। और देखिए बिना तेल का ही मेरा ये ब्रेकफास्ट का थाली तैयार कर रही हूँ। मेरा मूंगफली दाना भी भून के तैयार हो गया है, उसे हाथ से मसल के उसका छिलका हटा। ये सारी रेसिपी तैयार हो चुकी है। अब मैं इसे सर्व करूँगी। एक थाली में मैं सजाऊँगी मूंगफली दाना, ये कुर्थी का दाल का मेरा घुगनी, ये प्याज, हरी मिर्च, साथ में चूड़ा। और आप खीरा ले लीजिए, मूंगफली दाना। ये सभी थाली आपका बिना तेल का है, ज़ीरो ऑयल का है, बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है। आप सुबह के नाश्ते में भी ले सकते हैं, शाम के नाश्ते में भी ले सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। आप लोग ज़रूर फ्रेंड्स इसे ट्राई कीजिए घर में, बहुत ही अच्छे लगेंगे। और खा के अवश्य मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आप लोगों को ये कैसा लगा। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.